Hello friends, welcome back in my new video. Myself S K Agarwal. Now in this video we will talk about some important fact about algae. Algae से रिलेटेड कुछ इंपॉर्टेंट जो फैक्ट हैं या इंपॉर्टेंट जो टॉपिक्स हैं उनके बारे में जो छोटे छोटे क्वेश्चंस जो बनते हैं या पूछे जाते हैं जो कॉमन हैं उनके बारे में अपन डिस्कस करेंगे। तो जो भी स्टूडेंट्स हैं जो वीडियो पे फर्स्ट टाइम हैं या फर्स्ट टाइम देख रहे हैं तो चैनल को सब्सक्राइब ज़रूर कर लें, क्योंकि इस प्रकार के जो इंपॉर्टेंट क्वेश्चन हैं बॉटनी से रिलेटेड उनके वीडियो अपन कंटिन्यू डाल रहे हैं। तो अभी जो ए आर एस के एग्ज़ाम है उनके लिए या कॉलेज लेक्चर है उनके लिए काफ़ी इंपॉर्टेंट इस प्रकार के छोटे छोटे जो कंसेप्ट है वो इंपॉर्टेंट रहेंगे। और इस प्रकार के जो भी वीडियो हैं उनको आप दो तीन बार देख सकते हैं, जिसके कारण से आपकी जो चीज़ें हैं वो वीडियो के साथ ही क्लियर हो जाएंगी। तो अभी अपन टाइम को वेस्ट बिना किए अभी स्टार्ट करते हैं अपन। फर्स्ट अपन कॉमन नेम देखते हैं कि एल्गी जितनी भी एल्गी हैं उनके कॉमन नेम कौन से कौन से हैं। जैसे ग्रीन एल्गी, ग्रीन एल्गी का कॉमन नाम कौन सा है? क्लोरोफाइसी। तो क्लोरोफाइसी को तो अपन बोलते हैं ग्रीन एल्गी। अगला ब्राउन एल्गी जिसे अपन फियोफाइसी बोलते हैं। Red algae Rhodophyceae, blue green algae Cyanophyceae, yellow brown algae Chrysophyta. तो यहाँ पर ये इंपॉर्टेंट रहेगी येलो ब्राउन एल्गी क्राइसोफाइटा। आगे अपन देखते हैं सम रिजर्व फूड मटेरियल या stored material in algae. Different algae के अंदर कौन से जो स्टोर्ड मटेरियल या फूड को स्टोर किया जाता है। जैसे अपन देखें साइनोफाइसी या ब्लू ग्रीन एल्गी, उनमें ख़ास तौर से देखा जाता है कि उनमें ग्लाइकोजन का सिंथेसिस या उनका स्टोरेज किया जाता है। आगे अपन देखें फियोफाइसी, काफ़ी बार मतलब ऐसे एग्जाम्स में जो क्वेश्चंस हैं वो पूछे जाते हैं इनकी स्टोर से रिलेटेड। तो फियोफाइसी जो क्लास है ब्राउन एल्गी, उसमें लेमिनेरिन और मैनिटोल से रिलेटेड प्रोडक्ट है या स्टोर किए जाने वाले प्रोडक्ट होते हैं। रोडोफाइसी में देखते हैं अपन तो फ्लोरिडियन स्टार्च, तो यहाँ पर फ्लोरिडियन स्टार्च आ जाएगा। जेंथोफाइसी, जेंथोफाइसी के अंदर ऑयल है वो act as a storage product के रूप में प्रेजेंट होता है। क्लोरोफाइसी, क्लोरोफाइसिल में जो सिंपल स्टार्च है फोटोसिंथेसिस से बनने वाली वो स्टार स्टोरेज के रूप में देखने को मिलता है। आगे अपन देखते हैं Pigment in algae. Algae में डिफरेंट प्रकार के एल्गी जो हैं उनमें डिफरेंट प्रकार के पिगमेंट्स देखने को मिलते हैं। तो इनकी जो पिगमेंट्स हैं, इन पिगमेंट्स पे भी काफ़ी बार क्वेश्चंस बनते हैं। या तो अपन जैसे ऑप्शन को मैच करने वाले क्वेश्चंस बनते हैं, या कौन सी क्लास के अंदर कौन से पिगमेंट्स देखने को मिलते हैं, उस प्रकार के क्वेश्चंस देखने को मिलते हैं। तो अभी अपन जो मेन मेन इंपॉर्टेंट जो क्वेश्चंस हैं या इंपॉर्टेंट जो क्लास है उनके अंदर जो क्लोरोफिल मॉलिक्यूल्स मिलते हैं या कौन से पिगमेंट्स मिलते हैं उनके बारे में देखते हैं। जैसे क्लोरोफाइसी, क्लोरोफाइसी के अंदर क्लोरोफिल ए और क्लोरोफिल बी दोनों प्रेजेंट होते हैं। क्रिप्टोफाइसी, काफ़ी बार क्रिप्टोफाइसी के बारे में पूछा भी जाता है। क्रिप्टोफाइसी इंपॉर्टेंट है, जिसमें chlorophyll A and chlorophyll C present होते हैं। बेसिलेरियोफाइसी, बेसिलेरियोफाइसी कहें या फिर अपन कहें डायटम्स, डायटम्स, और इसमें खास तौर से मिलता है chlorophyll A and chlorophyll C. आगे अपन देखें क्राइसोफाइसी, क्राइसोफाइसी के अंदर chlorophyll A, chlorophyll C, chlorophyll D and chlorophyll E present होते हैं। जेंथोफाइसी में देखते हैं, जेंथोफाइसी भी काफ़ी बार पूछा जाता है एग्जाम्स में, जिसमें क्लोरोफिल ए, क्लोरोफिल ई देखने को मिलते हैं। अगला अपन देखें ब्राउन एल्गी फियोफाइसी, जिसके अंदर chlorophyll A and chlorophyll C देखने को मिलते हैं। अगले क्लास रोडोफाइसी, रेड एल्गी, जिसमें क्लोरोफिल ए एंड अदर जो पिगमेंट हैं वो दो प्रकार के हैं, इरिथ्रो या फिर अपन कहें रोडोफाइसी फाइको इरिथ्रिन या R phycoerythrin and R phycocyanin. ये तीनों पिगमेंट्स हैं वो रोडोफाइसी या रेड एल्गी के अंदर देखने को मिलते हैं। आगे साइनोफाइसी या कहें अपन ब्लू ग्रीन एल्गी, जिसमें क्लोरोफिल ए के साथ myxoxanthophyll, myxoxanthin, C phycoerythrin and C phycocyanin. क्योंकि जो रोडोफाइसी है उसमें आर फाइको इरिथ्रिन और आर फाइकोसाइनिन प्रेजेंट होता है। आर जो टर्म है यहाँ पर रोडोफाइसी से लिया गया है या रेड एल्गी से, और साइनोफाइसी से सी लिया गया है। तो साइनोफाइसी के अंदर दोनों पिगमेंट सेम होते हैं, तो इसलिए इनका नाम जो है वो फाइको इरिथ्रिन और फाइकोसाइनिन। कई बार पूछा भी जाता है कि जो साइनोबैक्टीरिया है उनका ब्लू कलर है वो किसके कारण से होता है, तो ये सी फाइकोसाइनिन की प्रेजेंस के कारण से होता है। तो ये कुछ इंपॉर्टेंट कंसेप्ट या फिर अपन कहें कुछ एस्पेक्ट थे जो एल्गी के बारे में थे। तो यहाँ पर अपना छोटा सा वीडियो था, इन्फॉर्मेटिव वीडियो है, तो ज़्यादा से ज़्यादा वीडियो इसको शेयर कीजिए अपने फ्रेंड्स को, ताकि छोटे-छोटे टर्म वो क्लियर हो सके। Thank you friends.